बिहार पुलिस विभाग द्वारा होमगार्ड भर्ती 2024 के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा आज यानी शनिवार को शुरू हो चुकी है। आपको बता दें, करीब 18 वर्ष बाद 301 पदों पर बहाली होनी है। बिहार होमगार्ड फ़िज़िकल टेस्ट 21 सितंबर से 1 अक्टूबर तक चलेगी। दो पालियों में जाँच परीक्षा ली जाएगी। पुरुष और महिला उम्मीदवारों की शारीरिक क्षमताओं के परीक्षण के लिए बिहार होमगार्ड फ़िज़िकल टेस्ट मानदंड निर्धारित किए गए हैं, जिन पर खरा उतरने के बाद उम्मीदवारों को इस पद के लिए योग्य माना जाएगा। न्यू पुलिस लाइन आरा मैदान में बाँस बल्ले से बैरिकेडिंग के साथ पंडाल निर्माण कार्य भी पूर्ण हो गया है। दौड़ने के लिए मिट्टी डालकर ट्रैक भी बना दिया गया है। घास की कटिंग भी कर दी गई है। भोजपुर ज़िले में 2006 में आवेदन दिए गए होमगार्ड जवानों की बहाली की प्रक्रिया आज से आरा के पुलिस लाइन में शारीरिक दक्षता की जाँच परीक्षा शुरू हुई है। दस दिनों तक चलने वाले इस बहाली परीक्षा का जायजा लेने आज जिलाधिकारी Bhojpur Tanay Sultania, DDC Bhojpur Anupama Singh, SP Bhojpur mister Raj पहुँचे। पहले दिन की परीक्षा प्रथम पाली सुबह सात से दोपहर बारह बजे तक और दूसरी पाली दोपहर एक से शाम पाँच बजे तक चलेगी। पीरो प्रखंड से ही दक्षता परीक्षा की शुरुआत की गई है। शारीरिक दक्षता परीक्षा करीब 11 दिनों तक चलेगी, जिसमें बिहिया, बड़हरा, पीरो, आरा, शाहपुर एवं उदवंत नगर प्रखंड के अभ्यर्थियों की संख्या के मद्देनजर तय तिथि के दिन दो पालियों में निर्धारित की गई है।